तो गाइस फाइनली चलो आगे भैया Sonamarg.
I don't wanna keep on second guessing.
Hello everybody, good morning and welcome to the another vlog. Guys एक नई सुबह की शुरुआत। आज की जर्नी है sonamarg की। जैसा कि आपको पता है कि मेरा जो पिकअप पॉइंट होता है वो घाट नंबर फाइव पे होता है, वो सामने देख लो, यहाँ पे मेरा पिकअप पॉइंट। और मेरा जो होटल है ये देखो, ये है पैराडाइज। और मैं होटल से फाइनली निकल चुका हूँ और टाइम हो रहा है एग्जैक्टली साढ़े आठ। और यहाँ का जो टेम्परेचर है इस टाइम वो है माइनस तीन, मतलब बहुत ही अच्छी वाली ठंड है। कैप मैंने लगाई नहीं है क्योंकि थोड़ा सा अच्छा लग रहा था मेरे को। ठंड तो बहुत है, देखो मस्त वाली ठंड है, लेकिन हाँ अच्छा लग रहा है। मैं हूँ डल लेक पे अभी, ये देख लो सामने घाट नंबर पाँच। और अब कर रहा हूँ मैं भैया भाभी का वेट, और वो सर भी आने वाले हैं। और जब सब लोग आ जाएंगे फिर साथ में निकलेंगे। आज का प्लान है sonamarg जाने का, तो गाइज आप ब्लॉग में बने रहो, बहुत मज़ा आने वाला है। गाइज ये देखो मैं हूँ डल लेक पे, जब मैंने बताया ना यहाँ पे आज बहुत ज़्यादा आइस जमी हुई है। वो बोट लेके जो जा रहे हैं ना, बर्फ़ की आवाज़ आ रही है टूटने की, यहाँ तक आवाज़ आ रही है। यहाँ पे क्लोज आके देखते हैं थोड़ा, ये देखो काफ़ी मोटी लेयर है इस बार। ये देखो वो तोड़ रहे हैं आइस, देखो आवाज़ आ रही है, रुको मैं जूम करता हूँ। ये देखो दिख रहा होगा आपको, बहुत ही भयंकर साउंड आ रहा है यार। गाइस अगर आप ध्यान से देख पाएँ तो आप देखो, ये देखो बोट ना फ्रीज हो गई है बिल्कुल बर्फ़ में। जो यहाँ पे बोट पार्क करके रखते हैं ना ये लोग, ये देखना पूरी फ्रीज हो रखी है। और एक भैया यार हैं, जैसे मैंने पिछली अभी थोड़ी देर पहले दिखाया था ना कि ये बर्फ़ टूटने का साउंड आ रहा है, वो यहाँ तक सुनाई दे रहा है। गाइज मैंने दिखाया था ना आपको, ये देखो डल लेक में जो आइस वाइस जमी हुई है, मेरे पीछे आपको दिख रहा होगा, न्यूज़ वाले हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए न्यूज़ वाले हैं, इंटरव्यू ले रहे हैं। ये देखिए देखिए लोगों का इंटरव्यू ले रहे हैं भैया, पूछ रहे हैं यहाँ के ठंड के बारे में, मौसम के बारे में, मतलब यही सब पूछते हैं और क्या पूछेंगे। तो फाइनली भैया और भाभी आ गए हैं। वो आपको यहाँ पे एक टावर दिखेगा सीधा, वहाँ पे खड़े हैं, तो बोल रहे हैं वहीं पर आ जाओ। और ये देखो सर भी लगे हुए हैं इंटरव्यू देने में। <laughs> तो गाइस चलो आ गए हैं, देखो सर आ गए इंटरव्यू दे के। आपको एक बात बताऊं, मैं यहाँ आया था अकेले, फिर ये सर से टकरा गया, उसके बाद भैया भाभी से टकरा गए। आया था अकेले, अब हो गए हैं हम चार लोग। तो सही बताएं घूमने में अब अच्छा भी लग रहा है, मज़ा भी आ रहा है। ग्रुप होता है तो यार ज़्यादा इंजॉय करते हैं लोग। और गाड़ी भी हो गई है तो सब लोग शेयर करके अपना जा रहे हैं, घूम रहे हैं, मज़े ले रहे हैं। तो गाइस चलो फाइनली आ गए भैया भाभी काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे यार। ये देखो ये खड़े हैं भैया, ये रही अपनी गाड़ी। चाय वाय पीना है भैया? चलो पहले चाय पीते हैं गाइस यहाँ पे। तो guys finally I got my tea, आ गई है चाय, चाय पी रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। ये देखो यहाँ से लिए चाय की दुकान है, अपनी गाड़ी देखो वो दिख रही होगी, वहाँ पे खड़ी है। और ये भैया और जो सर हैं यहाँ चाय पी रहे हैं। अब चाय वाय पी लें फिर यहाँ से निकलते हैं। चलो गाइस तो फाइनली चाय वाय पी ली। गुड मॉर्निंग भाभी। अरे भैया लॉक तो खोलो।
Thank you. तो गाइस फाइनली हम सब लोग आ चुके हैं गाड़ी में और हम श्रीनगर से निकल चुके हैं। Sonamarg की यहाँ से जो दूरी है वो है पचासी किलोमीटर्स और टाइम लगने वाला है। हमारे राजू भैया जो ड्राइवर भैया हैं बता रहे हैं कि दो से ढाई घंटे लगेंगे।
तो गाइस गाड़ी में बैठे बैठे सोचा गाने कुछ चला लेते हैं, गाने सुनते चलते हैं, पर डर लग रहा है कहीं कॉपीराइट ना आ जाए।
तो गाइस चलो फाइनली एक जगह रुके हैं भैया ढाबे पे, यहाँ पे नाश्ता वास्ता करने के लिए। ये देख लो ये ढाबा है और इसके सामने की लोकेशन देखना, क्या मस्त लोकेशन है भाई। अभी वहाँ एक नदी है लेकिन सूख गई है, बहुत ही मस्त लग रहा है यार वो। तो चलो अभी वहाँ पे भी आपको घुमाते हैं। तो गाइस फाइनली भैया भाभी और ये सर ने डिसाइड किया कि पहले वो सामने वाली लोकेशन पे घूमेंगे, उसके बाद जो है नाश्ता करेंगे आके। तो चलो भैया रोड पहले देख के क्रॉस करना पड़ेगा। ये है सीधा Sonamarg जाता है और ये श्रीनगर, और ये सामने की लोकेशन देख लो, कुछ लुक जो है I mean view जो है कुछ ऐसा है, ये देख लो। बहुत ही प्यारा लोकेशन है यार, बहुत ही प्यारी लोकेशन है भाई। देख रहे हो चारों तरफ इधर से सब माउंटेन्स हैं, देख लो इधर भी, और सामने ये है नदी, सूख गई है लेकिन वहाँ पानी है। तो चलो चलते हैं वहाँ पे, क्लोज लोग जा रहे हैं ना वहाँ पे, तो वहीं चलते हैं। तो गाइस फाइनली आ गया हूँ मैं यहाँ पे, देख लो welcome to जन्नत, देख लो भाई पीछे मेरे, और ये सामने देखो ये है वो नदी, और वहाँ एक छोटा सा ब्रिज है, चारों तरफ से माउंटेन्स हैं और पेड़ है, ये देख लो बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है यार। ये नदी बहती हुई आ रही है इधर से और इधर जा रही है, ये देख लो नेक्स्ट लेवल का व्यू है यार, कसम से बहुत ज़्यादा सुकून मिल रहा है। और सर को देखो वहाँ फोटो खिंचवाने के लिए परेशान है, किसी को बोल रहे हैं <laughs> उनको बोल रहे फोटो खिंचाओ, और भैया भाभी यहाँ है इंजॉय कर रहे हैं। ये हो गाइस, तो जल्दी से कमेंट करके बताओ कि ये जगह कैसी लग रही है। भाई साहब मुझे तो सच बताऊं ना बिल्कुल जन्नत जैसी लग रही है। कश्मीर जो बोलते हैं ना जन्नत है, वाकई जन्नत है। गाइस टाइम है, टाइम निकालो, अगर नहीं है तो निकालो और टिकट विकट बुक करो, आओ थोड़ा घूमो एक्सप्लोर करो यार, मस्त जगह है भाई। एंड हाँ गाइस मैं उम्मीद करता हूँ कि आप यार इस ब्लॉग को ना एंजॉय कर रहे होंगे। गाइस अगर अच्छा लग रहा है ना तो please like share comment and subscribe, motivate करो और अच्छे अच्छे कंटेंट बनाऊंगा मैं, आपको दिखाता रहूंगा। अब व्यू देख रहे हो कैसा लग रहा है यार ये, जल्दी से कमेंट करके चलो बताओ। गाइस मैं सोच रहा हूँ चलो ये भी पानी जरा छू के देखते हैं कितना ठंडा है, देखते रहो भाई। ओ प्रभु बहुत ज्यादा ठंडा है यार। ओ हो हो, हाथ देखो थोड़ी देर में हाथ लाल पड़ गया।
बहुत ज़्यादा चिल्ड है यार। तो गाइस चलो अभी आपको यहाँ सब घुमाया। इस जगह का क्या नाम है अभी इतना मुझे पता नहीं है। श्रीनगर से sonamarg जाएंगे तो बीच में रास्ता पड़ता है, और वो सामने ढाबा दिख रहा है ना, अभी जा रहे हैं वहाँ पे नाश्ता करने। अभी वहीं पे पूछेंगे कि इस जगह का नाम क्या है, फिर आपको बताएंगे इस जगह का नाम। तो गाइस फाइनली इस जगह का नाम मैंने पूछ लिया है। ये जो सामने भैया है ना, कैब ड्राइवर भैया, मैंने इनसे पूछा है तो इन्होंने बताया है कि इस जगह का नाम है कंगन। गाइस पहले हम यहाँ पे नाश्ता करने वाले थे, लेकिन अब हम यहाँ पे नाश्ता नहीं कर रहे हैं। यहाँ से आधा किलोमीटर दूर एक ढाबा है, राजा ढाबा नाम है उसका। वहाँ से जो व्यू पॉइंट है और भी ज़्यादा ज़बरदस्त है, तो सोच रहे हैं नाश्ता वहीं करेंगे। तो चलो फिलहाल यहाँ से पहले निकलते हैं, सीधा वहीं रुकते हैं, राजा ढाबा। गाइस थोड़ा सा पोपट हो गया है। हम जो लोकेशन बता रहे थे, जिन्होंने हमें बताया था भैया, वो लोकेशन तो मिल ही नहीं रही है। तो फाइनली हम सोच रहे हैं यहीं पे नाश्ता वाश्ता कर लें। ये सामने देख लो यहाँ पे, और ये सामने लोकेशन तो आपने देखी ही थी। तो चलो फिर नाश्ता करते हैं, फिर यहाँ से निकलते हैं सीधा sonamarg. तो गाइस फाइनली हमने नाश्ता मंगा लिया है, आधा कर भी लिया है, वीडियो शूट करना भूल गया। ब्रेड ऑमलेट और आलू के पराठे। तो चलो खा पी लिया है अब यहाँ से, मतलब खा पी लें फिर यहाँ से निकलते हैं। तो चलो गाइस अब खाना पीना हो गया है, अब यहाँ से निकलते हैं सीधा sonamarg के लिए। तो गाइस चलो फाइनली नाश्ता वाश्ता करके निकल चुके हैं। मैं आपको सामने का व्यू दिखाता हूँ, बहुत ही मस्त लग रहा है, बहुत ही सुंदर। ये देखो सामने आपको दिख रहा होगा ऊंचे ऊंचे माउंटेन्स, और इन पे ना स्नो गिरी हुई है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है यार। गाइस ये देखो कितना प्यारा व्यू है यार, इतने ऊंचे ऊंचे माउंटेन्स चारों तरफ हैं, इधर से सामने भी और इस साइड में भी देखो, शायद इसका इधर का नहीं दिख रहा होगा, लेकिन इधर देखो बहुत ही खूबसूरत व्यू है। गाइस ये व्यू देखो कितना खूबसूरत लग रहा है यार। यहाँ पे देखेंगे ऊंचे ऊंचे माउंटेन्स, उस पर स्नो है, और इधर के पेड़ देखो, ये नेक्स्ट लेवल भाई। गाइस देखो ध्यान से, आपको शायद दिखेगा, ये देखो वाइट वाइट स्नो सब ऊपर गिरी हुई है, लेकिन लोकेशन देखेंगे ना, व्यू ऐसे बहुत ही खूबसूरत है यार, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। इधर नीचे देखो, इधर भी सब स्नो गिरी हुई है। Guys look at this heaven, जन्नत लग रहा है यार, सच में ऐसा लग रहा है सपना देख रहे हैं भाई, इतना इतनी खूबसूरत जगह है ये। गाइस इतने ऊंचे ऊंचे पहाड़ है ना यहाँ पे, सड़क पे देखो धूप नहीं है, उधर देखो ऊपर पहाड़ों पे, रुको दिखाता हूँ कहाँ गया वो, देखो शायद दिख रहा होगा, वहाँ धूप है और इधर धूप ही नहीं है। और ये देख रहे हो सामने का नज़ारा कुछ क्या खूबसूरत लग रहा है भाई। गाइस ये देखो नीचे यहाँ पे एक नदी बह रही है और इसके सामने का कुछ नज़ारा ऐसा है। स्नो देखना कितनी गिरी हुई है सड़कों पे, मतलब सॉरी पहाड़ों पे इधर, और सामने का देखना वो वाला पहाड़ देखना सामने, वहाँ पे धूप पड़ रही है, नीचे धूप नहीं पड़ रही है, ऐसा चमक रहा है। और ये पेड़ देखना एकदम सीधे सीधे हैं और बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं दिखने में, और स्नो के साथ तो क्या ही बात है भाई। इधर भी देखो और इधर भी अभी एक गाड़ी क्रॉस करेंगे ना, ये देखो इधर भी स्नो गिरी हुई है सब। और इस साइड पे देखो इधर भी पूरी स्नो गिरी हुई है। गाइस देखो अभी तक यहाँ धूप नहीं थी, अब यहाँ से धूप दिख गई, क्योंकि बहुत ऊंचे ऊंचे पहाड़ थे ना पीछे, इस वजह से धूप नहीं सड़क पे आ रही थी। गाइस देख रहे हो रास्ते में कितने प्यारे प्यारे व्यू और नज़ारे, नेक्स्ट लेवल, इतना खूबसूरत है क्या ही बताएं। जैसे बोला ना कश्मीर जन्नत है, वाकई में जन्नत है। और किसी ने भाई सच ही कहा है, मंजिल से ज़्यादा अच्छा ना सफ़र होता है। गाइस सामने देखो, फाइनली welcome to Sonamarg. ओहो भाई, तो गाइस फाइनली चलो आगे भैया sonamarg आपको दिखाते हैं ऐसे ही थोड़ा सा व्यू। ये देख लो सामने यहाँ पे एक नदी जा रही है और ये पूरा देख लो बहुत ऊंचे ऊंचे माउंटेन्स है, स्नो सब गिरी हुई है। और इधर भी ये है इसका टैक्सी स्टैंड। बाकी चलो देखते हैं कहाँ कहाँ घूमेंगे और आपको घुमाएंगे, आप बने रहो ब्लॉग में। तो गाइस फाइनली टैक्सी स्टैंड से आ गए हैं मेन रोड पे। ये देखो ये है मेन रोड, वो रहा टैक्सी स्टैंड। और मैं आपको दिखाता हूँ वो सामने जो आपको ऊंचा ऊंचा माउंटेन दिख रहा है ना स्नो से ढका हुआ, इसके पीछे जाना है। तो सब डिसाइड कर रहे हैं, मतलब सबका प्लान है कि घोड़े से चलते हैं, क्योंकि घोड़े से क्या होता है ना ज़्यादा व्यू पॉइंट्स कवर हो जाते हैं। और इन्होंने बताया एक सनेरी बाग कवर कराएंगे, बजरंगी भाईजान की जहाँ शूटिंग हुई थी वो कवर कराएंगे, एक थाजीवास ग्लेशियर करके कुछ है वो कवर कराएंगे। प्राइस के लिए भी बात चल रही है, यहाँ पर तो बहुत ज़्यादा मांग रहे हैं, सत्ताईस सौ पचास रुपये पर हेड, लेकिन हमने हज़ार रुपये लगाया है और ये बारह सौ तक आए हैं। लेकिन अभी देखते हैं कितने में डील डन होती है उसके बाद। हाँ ये बता दूँ ये जो रेट है आने जाने दोनों का है, मतलब आने का भी जाने का भी। तो चलो देखते हैं पहले कितने में डन होता है, उसके बाद फिर बताएंगे आपको। तो गाइस जैसा कि पता है कि हम लोग यहाँ पर नए थे, तो ये भैया हैं, इन्होंने बहुत अच्छे से हमें गाइड किया है। तो हम सोच रहे हैं कि अब चलो भैया के साथ ही ट्रैवल करते हैं, है ना। डन, ठीक है, आओ भैया। तो गाइस चलो फाइनली हो गया डन। ग्यारह सौ रुपया पर हेड, चार बंदे हैं, चार घोड़े जाएंगे। अब उससे पहले सोच रहे हैं चलो जूते वूते बदल लेते हैं, यहाँ से जूते लेने हैं। देखो जूते सब चेंज भी कर रहे हैं, भाभी जी तो चेंज कर रही है। तो गाइस चलो जूते वूते पहन लिए भाई, हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे लग रहे हैं जूते के। ये देख लो जूते वूते पहन लिए हैं। अब आ गए हैं अपने घोड़े। कहाँ गए सब लोग? तो गाइस चलो यहाँ पे अभी भाभी बैठ रही हैं घोड़े पे, और वो तो सर तो ऑलरेडी बैठ गए। मेरा घोड़ा कहाँ है? मेरा घोड़ा कौन सा है? ये वाला? ठीक है चलो मेरा ये वाला है। ये चलो हाँ चलो आ गए भैया घोड़े पे, चलो बने रहो, आगे घुमाते रहेंगे आपको। यो। तो गाइस चलो घोड़े से जर्नी हो गई है स्टार्ट। ये सफ़र जो होने वाला है भैया एक घंटे का होने वाला है, जो भैया ने बताया है। आप बने रहो भैया वीडियो में, ब्लॉग में, जो जो अच्छी चीज़ें दिखेंगी आपको घुमाते रहेंगे, आपको मौज कराते रहेंगे। खर्चा हो रहा है हमारा <laughs> घर बैठ के मौज ले रहे हो आप सब। चलो कोई बात नहीं, मौज लेते रहो, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब करते रहो।
I don't wanna keep on second guessing, 'cause guessing is useless. Keep on saying.